संक्रांति की। जी हां, जयपुर से आपको खबर बताते हैं क्योंकि चारदीवारी में पतंगबाजी के साथ आतिशबाजियां आसमान में दिखने लगे। आपको बता दें कि जो विशिंग लैंप है उससे आसमान सज चुके हैं, पूरा आसमान विशिंग लैंप से भरा हुआ है, जगमगा रहा है। makar sankranti पर दिवाली जैसा पूरा जयपुर नजर आ रहा है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं, दिन भर पतंगबाजी हुई और उस वक्त पटाखों का शोर सुनाई दे रहा है। विशिंग लैंप्स जो है वो आसमान में छोड़े जा रहे हैं। जयपुर का ये भव्य और दिव्य नजारा इस वक्त आप zee rajasthan के कैमरे से देख पा रहे हैं। आप देखिए किस प्रकार का अद्भुत दृश्य जो है वो दिखाई दे रहा है। दिवाली जैसा पूरा माहौल इस वक्त जयपुर में, और जयपुर जाना जाता है इस प्रकार से त्योहारों को सेलिब्रेट करने के लिए। आसमान में विशिंग लैंप्स दिख रहे हैं, आतिशबाजियां दिखाई दे रही हैं। आज पूरे दिन पतंगबाजी होती रही। आशीष हमारे सहयोगी जयपुर से कनेक्ट हो रहे हैं, सीधा लाइव उनसे बातचीत करेंगे। आशीष, आसमान में विशिंग लैंप्स दिख रहे हैं, आतिशबाजियां हो रही हैं, इस वक्त आप क्या तस्वीरें देख पा रहे हैं? कैसा रहा आज का पूरा दिन और इस वक्त का क्या नजारा?
देखिए, पूरा आसमान जगमग है, दिवाली जैसा यहाँ पर माहौल है वो दिखाई दे रहा है। मैं सीधा आसमान की तरफ यहाँ पर दिखाना चाहूँगा और तमाम लोगों से भी बातचीत करूँगा, लेकिन पहले आसमान की तरफ दिखाना चाहूँगा कि तमाम जो लोग हैं, जयपुर के लोग हैं, वो पूरी तरीके से विशिंग लैंप्स यहाँ पर जला रहे हैं।
जी
पूरा आसमान आज जगमग यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तस्वीरें देखेंगे तो जमकर आतिशबाजी हो रही है और लोग ये कह रहे हैं कि 22 जनवरी की दिवाली से पहले ये स्वागत है भगवान श्री राम का। हालांकि हर बार makar sankranti पर कुछ इसी तरह का माहौल रहता है और पूरा आसमान आप देखेंगे तो जगमग यहाँ पर दिखाई दे रहा है। मैं नाहरगढ़ किले के बेहद नज़दीक हूँ, जहाँ पर खूबसूरत तस्वीर जो है वो यहाँ पर देखने को मिल रही है और लोग यहाँ पर जमकर आतिशबाजी करते हुए यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। तमाम लोगों से मैं बातचीत करूंगा, लेकिन तस्वीरें मैं लगातार दिखाता रहूंगा। तस्वीर यहाँ पर लोग देखेंगे तो तस्वीर बेहद खास है। थोड़ा पैन करके भी यहाँ पर तस्वीर दिखाने की कोशिश यहाँ पर कैमरा पर्सन पवन करेंगे और सीधे तौर पर जो लोग हैं वो जमकर आतिशबाजी का लुत्फ उठा रहे हैं। makar sankranti तो बनी ही है, इसके साथ साथ जो दिवाली है वो भी यहाँ पर जगमग हो रही है। ये देखिए, पूरी तरीके से जयपुर जगमग होता हुआ यहाँ पर दिखाई दे रहा है। बेहद खास और खूबसूरत तस्वीर जो है वो यहाँ पर दिखाई दे रही है। लोगों से मैं बातचीत करता जाऊंगा, लेकिन आसमान की जो तस्वीर है वो भी मैं यहाँ पर दिखाई दूंगा। सीधे तौर पर आतिशबाजी का लोग हैं वो यहाँ पर लुत्फ उठाते हुए दिखाई दे रहे हैं और लोगों से भी बातचीत करने की यहाँ पर कोशिश मैं लगातार करूंगा कि आखिरकार इस आतिशबाजी का किस तरीके से लुत्फ उठा रहे हैं। आपसे मैं बात करना चाहूंगा, कैमरे में कैद कर रहे हैं तस्वीर आप?
हाँ जी, बहुत अच्छा लग रहा है। आज दिवाली बना, एक तरह से दिवाली मना रहे हैं हम, पटाखे छुड़ा रहे हैं, बहुत मज़ा आ रहा है।
तो इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप, फेसबुक इस पे इंस्टॉल कर दिया है या अभी बाकी है?
नहीं, बस अभी वीडियो लाइव वगैरह हम भी जा रहे हैं, हम भी इंस्टा वगैरह पे जा रहे हैं, बहुत मज़ा आ रहा है।
बिल्कुल, क्या कहेंगे आप, आतिशबाजी कर रहे हैं?
हाँ बिल्कुल कर रहे हैं। राम 22 तारीख से पहले जब रामनाथ जन्मोत्सव होगा उससे पहले आतिशबाजी आज दिवाली ही बनती है एक तरीके से राम जी के तौर पे, जो राम मंदिर अयोध्या पे होगा।
राम जी के आगमन से पहले उनका स्वागत किया जा रहा है और भी यहाँ पर लोग हैं, आपसे भी बातचीत करेंगे।
स्वागत बहुत तरीके से किया जाएगा।
सब लोग यही कह रहे हैं कि 22 तारीख के आगमन से पहले स्वागत, ऐसा क्यों?
वो इसलिए कि जैसे राम जी जब अयोध्या पधारे थे वनवास के बाद, क्योंकि बहुत लंबा सफर था वो अयोध्या आने का, तो कहते हैं कि घर में घी के दीपक जलाए गए थे, वैसे ही खुशी है उनके आगमन के लिए।
जय श्री राम।
जैसे अयोध्या राम मंदिर इतने सालों बाद बनना, मतलब लोगों की आस्था है, मतलब बहुत से मैंने देखा है, मेरे दादा दादी इंतजार कर रहे थे।
तस्वीरें मैं लगातार यहाँ पर दिखाने की कोशिश करूंगा और बातचीत भी लगातार लोगों से करूंगा कि आसमान में जो विशिंग लैंप्स है वो पूरी तरीके से बढ़ चुके हैं। सीधे तौर पर मेरे कैमरा पर्सन सहयोगी पवन यहाँ पर तस्वीर दिखा रहे हैं और लोग लगातार इस अद्भुत नज़ारे को अपने कैमरे में कैद कर रहे हैं। क्या कहेंगे आप, अद्भुत नज़ारा है और दिवाली आज मना रहे हो आप?
हाँ जरूर मना रहे हैं, जरूर मना रहे हैं, पटाखे से सबसे बना रहे, सब आतिशबाजी हो रही है।
बिल्कुल बिल्कुल, देखिए आतिशबाजी का दौर है वो लगातार देखने को मिल रही है। आपसे जानना चाहेंगे सर, गर्दन वर्दन तो नहीं दुखी कहीं?
नहीं नहीं, बहुत मजा आया पतंगबाजी में, बहुत सी पतंगे काटी आज हमने, बड़ा आनंद लिया हमने।
कल का दिन भी है अभी तो
कल का भी दिन भी हमारे लिए पूरा मौज मस्ती का रहेगा।
आतिशबाजी चल रही है आपकी?
आज की आतिशबाजी हमारी बिल्कुल चल रही है पूरी जोर शोर से।
बिल्कुल बिल्कुल जोरदार।
और कहा यह जाता है कि रात में भी पीली पतंग उड़ाई जाती है,
हाँ हाँ, उड़ाई जाती है, बिल्कुल उड़ाई जाती है।
हाँ बिल्कुल, रैपर वाली पतंग उड़ाई जाती है।
अभी उड़ेगी पतंग?
हाँ हाँ, उड़ेगी, जरूर उड़ेगी और उड़ाएंगे।
अभी बिल्कुल उड़ाएंगे और उड़ाएंगे।
मैडम आपने उड़ाई पतंगे?
हाँ जी बिल्कुल, बहुत सारी पतंगे उड़ाई है, बहुत पतंगे उड़ाई है और अभी रात को भी उड़ाएंगे।
आप भी बड़ा मुस्कुरा रहे हैं,
हाँ, मजा आया, बहुत बहुत अच्छी सकरात रही है इस बार की।
थकान नहीं हुई दिन भर की? आप
नहीं नहीं, थकान इस मौज मस्ती में थकान का पता ही नहीं चला।
पता ही नहीं चला। तो अभी तो कल की भी बाकी है makar sankranti.
हाँ हाँ, कल सकरात का ही दिन माना जाएगा, जिस हिसाब से सरकार ने छुट्टियां दी है तो कल का भी दिन सकरात ही माना जाएगा हमारा।
बिल्कुल, चार दीवारी के भीतर कल का भी माहौल देखने को मिलेगा। मैडम आप भी लगातार आतिशबाजी कर रहे हैं, पतंगबाजी कर रहे हैं दिन भर?
जी हाँ, बिल्कुल, आज यही माहौल चल रहा है और काफ़ी मज़ा आ रहा है बच्चों के साथ, पूरी फैमिली के साथ। ये एक वक़्त होता है जब पूरी फैमिली साथ में आती है और काफ़ी एन्जॉय करते हैं हम लोग सब लोग। अब आतिशबाज़ी चली, सब उसी में अब डांस वांस सब उसी में एन्जॉय करते हैं हम सब, काफ़ी मज़ा आ रहा है।
बिल्कुल, आसमान का जो नज़ारा है वह बेहद खास नज़ारा है। लोग अपने मोबाइल को नहीं छोड़ रहे और इस कैमरे में कैद करते हुए यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। ये तस्वीर मैं दिखाना चाहूँगा, बेहद खास तस्वीर है जो यहाँ से देखने को मिल रही है। और इस लगातार जो चार दीवारी के भीतर जो नहीं है उनको भी जिस तरीके से zee rajasthan news के माध्यम से सीधा तौर पर लाइव देख सकते हैं और सीधे तौर पर इसीलिए लोग चारदीवारी के भीतर आते हैं और इस नज़ारे को अपने कैमरे में कैद करते हैं।
जी।
और लगातार मैं नज़ारा यहाँ पर दिखाते हुए लोगों से भी बातचीत करने की यहाँ पूरी कोशिश रहेगी। जो लोग जिस तरीके से लगातार जो देखिए खूबसूरत नज़ारा है, बेहद खास नज़ारा है और चारों तरफ आपको विशिंग लैंप्स और आतिशबाजी ही दिखाई देगी। ये पहली बार नहीं है, हर बार कुछ इसी तरह का नज़ारा यहाँ पर लोग रहता है। विशिंग लैंप्स दिखाते हुए मैं लोगों से बातचीत करूंगा कि आखिरकार आप क्या करेंगे वे लोग, आपसे जानना चाहेंगे अब क्या रहेगा अब आगे का शेड्यूल आपका?
आगे का शेड्यूल डेली पतंग उड़ाने और हफ्ते दर हफ्ते, महीने दर महीने, शायद 2-3 महीने तक ये क्रेज बिल्कुल खत्म नहीं होगी। जो क्रेज आज से शुरू हुआ है या 15 दिन पहले से शुरू हुआ है, वो अगले 15 दिन तक बिल्कुल बरकरार रहने वाला है और हम लोग बहुत इंजॉय करने वाले हैं जैसे हमने आज किया।
आप ये बताइए, अभी तो कल का दिन भी बाकी है, makar sankranti 2 दिन है इस बार।
बिल्कुल, तो कल ड्यूअल सेलिब्रेशन होगा, डबल दुगने जोश के साथ और उतने ही होश के साथ बहुत अच्छे से सेलिब्रेट करेंगे।
बिल्कुल डबल सेलिब्रेशन इस बार होगा। और जिस तरीके से नाहरगढ़ किले के मैं बेहद नज़दीक हूँ, खूबसूरत नज़ारा मेरे कैमरा पर्सन सहयोगी पवन लगातार कैद कर रहे हैं और बेहद खास तस्वीर यहाँ से चारदीवारी के भीतर से निकल कर आ रही है। देखिए विशिंग लैंप्स आखिरकार कैसे जलाया जाता है और कैसे ये छोड़ा जा रहा है, ये तस्वीर कैमरा पर्सन यहाँ से दिखा रहे हैं। ये जो विशिंग लैंप्स है वो एक तरीके से देखिए जगमग जयपुर यहाँ पर हो रहा है और इन विशिंग लैंप्स को आसमान में छोड़ा जा रहा है। बेहद ही खास और खूबसूरत नज़ारा है, वो चारदीवारी के भीतर से निकलकर सामने आ रहा है। लोग ये कह रहे हैं इस बात का उन्हें बेसब्री से इंतजार है कि 22 जनवरी को अयोध्या में भगवान श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा होगी, लेकिन इससे पहले जयपुर जगमग है, दिवाली जैसा माहौल यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और लोगों का यही कहना है कि जिस तरीके से दिवाली से पहले भगवान श्री राम के आगमन से पहले ये उनका स्वागत किया जा रहा है, इसी तरीके से विशिंग लैंप्स हैं, हर घर में इसी तरह की जगमग आपको दिखाई देगी चारदीवारी के भीतर। चाहे जिस तरीके का नज़ारा है जयपुर शहर में, पूरा जयपुर शहर कुछ इसी तरीके की चकाचौंध और रौनक में यहाँ पर दिखाई दे रहा है। बेहद ही खूबसूरत जो नज़ारा है वो देखने को मिल रहा है और लोग इसी तरह से विशिंग लैंप्स को आसमान में छोड़ रहे हैं क्योंकि ये नज़ारा बेहद खूबसूरत है। और जिस तरीके से makar sankranti पर पतंगबाजी की जाती है, शाम तक पतंगबाजी होती है, लेकिन शाम के बाद जो नज़ारा होता है वो बेहद अद्भुत होता है। और ये जो पूरा आसमान है वो जगमग हो चुका है, हर जगह सिर्फ और सिर्फ विशिंग लैंप ही आपको दिखाई बहुत ही खूबसूरत।
आशीष, आज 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 धूप भी खिली थी, आज जयपुर में धूप खिली थी, लोग अपनी छतों पर थे, छतों पर डीजे बज रहे थे, पकवान छतों पर ही आ रहे थे।
और जी
मुझे लगता है कि आज सुबह से लोग छतों पर हैं और इस वक्त भी आप छत पर ही मौजूद हैं। लोगों में कोई थकान नजर नहीं आ रही, लोग बहुत एक्साइटेड और लग रहा है कि दोगुनी ऊर्जा शाम में आ गई है सभी के शरीर में और लोग उसी प्रकार से एंजॉय भी कर रहे हैं आज।
बिल्कुल, देखिए लोगों से ही पूछता हूं मैं, हमारे साथ जो फैमिली जुड़ी हुई है इनसे पूछता हूं कि आखिरकार इतनी एनर्जी कहां से, और जिस तरीके से पूरा दिन वो आज पतंगबाजी में रहे, अब आतिशबाजी और कल का दिन भी बाकी है, तो क्या थकान यहाँ पर नहीं हुई? हमारे साथ यहाँ पर लोग जुड़े हुए हैं, उनसे बातचीत करेंगे। दिन भर पतंगबाजी, थकान नहीं हुई आपको?
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल भी नहीं थकान। और लगता है कि हम कल भी उतने ही जोश से, उतनी उमंग और उतनी मस्ती से वापस से पतंग उड़ाने वाले, वही जोश और वही उमंग।
लोग ये भी कह रहे हैं, आपने भी कहा था कि अभी थोड़ी देर पहले 22 जनवरी को जिस तरीके से प्राण प्रतिष्ठा की जाएगी, उससे पहले दिवाली से पहले दिवाली,
ये दिवाली से पहले।
जी जी बिल्कुल, वो सबको ये इंतजार हो गया, सजा दो घर को गुलशन सा, मेरे घर राम आएंगे, वो वाली तैयारी है। दिवाली से भी बेहतर आप देख रहे हैं, आप खुद मतलब आपको दिखाई दे रहा है ये सब दृश्य ऐसा है कि मतलब उसके लिए I have no words, मेरे पास शब्द नहीं है।
तो अभी ये कब तक चलने वाला है ये पूरा दिवाली जैसा माहौल?
दिवाली जैसे आज रात मतलब कम से कम 10 से 11 बजे तक तो चलेगा, उसके बाद कल भी यही रहेगा, कल सुबह से बिल्कुल, कल सुबह से लेकर रात तक यही सेम यही माहौल रहेगा बिल्कुल।
कल भी रिपीट होगा। देखिए डबल सेलिब्रेशन है और जिस तरीके से लगातार विशिंग लैंप्स यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, पूरा आसमान <coughs> जयपुर का जगमग होता है यहाँ पर दिखाई दे रहा है और जिस तरह से लोग पूरी तरीके से सेलिब्रेशन कर रहे हैं। एक बार अभी शोर बहुत देर से सुनाई नहीं दिया, वो जो आप पतंग काटने कटवाने पर बोलते हैं,
1 2 3
आवाज ठीक से आई नहीं, थोड़ा तेज,
1 2 3।
चाहे उड़े या नहीं उड़े, लेकिन जो शोर है वो यहाँ पर देखने को मिलता है। बैलून्स भी यहाँ पर आ चुके हैं और <coughs> बैलून्स भी यहाँ पर आ चुके हैं और ये बैलून्स जिस तरीके से क्या आसमान में छोड़ रहे हैं क्या आप?
हाँ जी, हाँ जी, आसमान में छोड़ रहे। 1 2 3।
ये देखिए आसमान में गए ये बैलून। दिन भर से यहाँ पर जो हवा नहीं चल रही थी, लोग मायूस थे, लेकिन अब मुस्कुराहट है। एक बार आप आइए, आपसे जानना चाहेंगे, हवा नहीं चल रही थी दिन भर, लेकिन आप बैलून से अपना काम चला रहे थे।
हाँ, हमको मजे आ रहे थे, हम बैलून से चला रहे थे, फिर हम थोड़ी देर नीचे चले गए, फिर हम वापस आ गए, हवा का वेट कर रहे थे हम, फिर हवा आ गई, फिर हम चला रहे थे।
बिल्कुल बिल्कुल, देखिए जिस तरीके का माहौल है, बहुत सारे यहाँ पर पूरी फैमिली है, आपसे भी बात करेंगे, क्या कहेंगे आज?
बहुत अच्छा लग रहा है भैया, 2 दिन का त्योहार है, बहुत अच्छा लग रहा है, सब मिल रहे हैं।
बिल्कुल देखिए, वैसे भी आजकल सब लोगों का बिजी शेड्यूल हो गया है, मिलने मिलाने का दौर जो है वो आजकल रहता नहीं है, लेकिन एक तरीके से पूरी सेलिब्रेशन जो है।
जी आशीष, जाहिर तौर पर देखिए आशीष, आप जो तस्वीरें दिखा रहे हैं वो तस्वीरें भव्य और दिव्य, और ऐसी कल्पना हमने की थी जब आप तस्वीरें दिखाएंगे तो ऐसे ही मनमोहक दृश्य होगा और नजर भी आ रहा है। विशिंग लैम्प से पूरा जयपुर का आसमान जो है वो सजा नजर आ रहा है, दूधिया रोशनी से पूरा जयपुर नहाया है। बहुत शुक्रिया आशीष इन तमाम महत्वपूर्ण जानकारी को।